आज हम बनाने जा रहे हैं पैन केक जिसको बच्चे डोरा के केक भी कहते हैं इसके लिए हमें चीज़ें चाहिए होगी एक अंडा लाज साइज का एक अप मैदा हाफ कप चीनी हाफ कप दूद और वन टी स्पून बेकिंग पॉर्डर सबसे पहले हम इसमें डालेंगे अंडा उसके बार हम इसमें डालेंगे शूगर दूद और एक टी स्पून बेकिंग पॉर्डर इसको हम करेंगे जी ब्लैंड अब हम इसमें करेंगे थोड़ा थोड़ा मैदा शामल इसको सारी कीजों को शामल करके इसको अच्छी तरह ब्लैंड कर लेंगे और इसमें करने शामल हाफ टी स्पून मनीला सेंस जी तो हमारा मिक्स्चर जो है वो त्यार हो चुका है अब इसके लिए हमें चाहिए एक खाली बोतल छोटी छोटी एक बोतल ले लें उसके डगगन में स्राख कर लें जो हमने पहले से कर लिया है ठीक है तो अब इसमें हम डालेंगे सारा मिक्सर जी तो लो आंच पे पैन को गरम करने पहले पैन को करने के बाद उसमें डाल दें इस तरीके से ना अब बाद आंगे ना अब पकाएंगे इनको बबल आने तक जी तो यह देखें बबल आ चुके हमारे एक साइट से पक चुका है अब हम इसको पड़ते हैं यह देखें जी माशाआलला कितने खूब सुद बने हैं यह अब थोड़ी दे इनको दूसरे साइट से पकाएंगे जी तो हमारे डोरा के एक जो है वो पक चुके हैं ऐसे ही हम सारे पका लेंगे ठीक है और ऐसे निकाल लेंगे इनको हम जी बाकी की भी हम ऐसे ही पका लेंगे फिर आगे हम आपको बताते हैंगे इनको क्या करना है जी रखें जी तो ये देखेंगे ये हमारे सब त्यार हो चुके है अब हम इनको करते हैं कोटिंग जी तो हम लगाएंगे चोकलेट लगा लें कोई से भी चोक्टर लगा लें ठीक है ये देखेंगे इनको करेंगे ऐसे बंद करेंगे पम लगाट है लगाऊ जारerson हम वगाएंगे ये देखें बंदेग सबनाबार क्याओ हमchos हम भी चुणकर लगाएंगा। क्या हम् आपींग मेड़ बंदेखेंगे ये हैं उहाएंगे साफ प् – शटनि झा में ंच तो हम नहाई ग्या खुआई बंद्धु। जी तो ऐसे चोकलेट लगाके कि वापके बास अलमंड हो या पिस्ता क्रश किया हो ऐसे उसको लगा लें इसे सारे अपने कर लें आप जी तो इस तरीके से बना के तो इनको चोकलेट से गार्दिश कर लें ये देखें ये हमारे पैनकेक जो है माशाला से त्यार हैं जी देखें कितने खुबसुत लग रहे हैं इनको काट के देखें बड़े सॉफ्ट हैं ठीक है ये देखें जी देखें जी माशाला देखें बनाएं खाएं बच्चों को खलाएं और मेरे चानल को सिस्क्राइब करें और लाइक भी करें थैंक यू फॉर वाचिंग अलाफिज जी